नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
यहाँ पर आपको tan 15 डिग्री का मान ज्ञात करना है। तो क्या आप ये डायरेक्टली कर सकते हैं? नहीं। तो आपको यहाँ पर क्या करना होगा, जो ये कोण है 15 डिग्री, आपको इसे दो ऐसे कोणों के योग या अंतर में विभाजित करना होगा जिन पर आपको tan का मान पता है। तो tan 15 डिग्री को क्या लिख सकते हैं? Tan क्या लिख सकते हैं? 45 डिग्री माइनस 30 डिग्री, क्योंकि इन दोनों कोणों पर हमें tan का मान पता है कि क्या होता है। अब यहाँ पर हम एक सूत्र लगाएँगे tan x माइनस वाई, ठीक है, जो कि होता है tan x minus tan y upon 1 plus tan x tan y। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? ये हो जाएगा tan 45 degree minus tan 30 degree upon 1 plus tan 45 degree multiplied by tan 30 degree. क्या इतना समझ में आया कि हमने इसे इस तरीके से कैसे लिखा? चलिए अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो भी हमें मान इनके पता है वो यहाँ पर रख देंगे। Tan 45 डिग्री होता है 1 माइनस tan 30 डिग्री होता है 1 बाई रूट थ्री अपॉन 1 ऐसे ही आ जाएगा, प्लस tan 45 डिग्री होता है 1 और tan 30 डिग्री होता है 1 बाई रूट थ्री, तो 1 मल्टीप्लाइड बाय 1 बाई रूट थ्री हो जाएगा 1 बाई रूट थ्री, है ना। और ये क्या आ जाएगा? ये आ जाएगा रूट थ्री माइनस वन, यानी कि हमने एलसीएम ले लिया तो ये आ जाएगा अपॉन, यहाँ डिनोमिनेटर में आएगा root three plus one upon root three. क्या इतनी बात क्लियर है? यहाँ से आप इसे कैंसिल कर दीजिए तो क्या बच जाएगा?
यहाँ पर आ जाएगा root three minus one upon root three plus one. आप इसे यदि रैशनलाइज करें तो क्या आएगा? डिनोमिनेटर में यदि प्लस है तो रैशनलाइज में हम क्या करते हैं? रूट थ्री माइनस वन से मल्टीप्लाई और डिवाइड करते हैं, है ना? ये क्या आ जाएगा? बताइए ये क्या आ जाएगा? तो ये आ जाएगा रूट थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर अपॉन ये क्या आ जाएगा? Root three square minus one square, यानी कि थ्री माइनस। क्या इतनी बात समझ में आई? अब आप इसे थोड़ा और सॉल्व करेंगे तो आपको क्या मिलेगा? यहाँ पर आ जाएगा three plus one minus two root three. ये कैसे आया? यहाँ पर हमने a minus b whole square का फॉर्मूला लगाया, यानी कि a square plus b square minus two a b. A यहाँ पर रूट थ्री था, b यहाँ पर वन था, ठीक है, अपॉन थ्री माइनस वन हो जाएगा टू। तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा? ये आ गया four minus two root three upon two. यहाँ से आप यानी कि न्यूमरेटर है, इसमें से आप टू कॉमन ले लीजिए, है ना, और उसे डिनोमिनेटर के टू से कैंसिल कर दीजिए, तो क्या बच जाएगा? टू माइनस रूट थ्री बच जाएगा, यानी कि tan फिफ्टीन डिग्री। हमें निकालना क्या था? tan फिफ्टीन डिग्री, ठीक है, ये किसके बराबर आ जाएगा? टू माइनस रूट थ्री के बराबर आ जाएगा। क्या आपको ये समझ में आया किस तरीके से इसे सॉल्व करना है? चलिए अब आते हैं अगले प्रश्न पर। तो अब आपको यहाँ पर tan thirteen pi by twelve की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो आप यहाँ पर इसे किस तरीके से लिख सकते हैं? देखिए, tan इसे लिखा जा सकता है pi plus pi by twelve. ये मुझे कैसे पता चला कि ऐसे लिखेंगे? क्योंकि यहाँ पर डिनोमिनेटर में ट्वेल्व है और उसके न्यूमरेटर में उससे एक ज्यादा है, यानी कि थर्टीन। अब जब मैं इस तरीके से लिखूंगी तो आप एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा? ट्वेल्व पाई प्लस पाई, जो कि हो जाएगा थर्टीन पाई। यदि यहाँ पर इलेवन पाई होता, है ना, इलेवन पाई बाई ट्वेल्व होता तो मैं लिखती pi minus pi by twelve. क्या ये बात क्लियर है? चलिए अब यहाँ पर क्योंकि ये पाई है तो जो त्रिकोणमितीय फलन है ये तो सेम रहेगा, यानी कि tan ही रहेगा, है ना। अब आगे क्या आएगा? Pi plus pi by twelve, यानी कि यदि हम यहाँ पर चतुर्थांश देखें तो ये हो गया पाई और उसमें प्लस क्या है पाई बाई ट्वेल्व, यानी कि यहाँ कहीं थर्ड क्वाड्रेंट में आएगा और थर्ड क्वाड्रेंट में आपको पता है ऐड शुगर टू कॉफी, तो यहाँ पर थर्ड क्वाड्रेंट में जो tan होता है वो कैसा होता है? पॉजिटिव होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे? tan पाई बाई ट्वेल्व लिख देंगे, यानी कि ये पॉजिटिव आ गया। क्या इतनी बात क्लियर है? अब पाई बाई ट्वेल्व कितना होता है? देखिए, यदि आप पाई को रखें 180 डिग्री, है ना, और ये 12 है, तो ये क्या आ जाएगा? इसे आप सॉल्व करेंगे तो ये आएगा 15 डिग्री।
जो हमने अभी किया था प्रश्न सेम वही है, परंतु वहाँ पर डिग्री में माप दिया गया था, यहाँ पर रेडियन में माप दिया गया है। तो इसे किस तरीके से करेंगे? देखिए, आपने 15 डिग्री को लिखा था 45 डिग्री माइनस 30 डिग्री, है ना? तो यहीं पर आप क्या करेंगे अब, इसे रेडियन माप में लिखेंगे। 45 डिग्री होता है pi by four minus thirty degree होता है पाई बाय सिक्स। तो है कुछ नहीं, बस ये रेडियन माप में है, यानी कि यहाँ पर हम लिखेंगे tan pi by four minus pi by six. क्या इतनी बात क्लियर है? अब यहाँ पर हम फिर से क्या फॉर्मूला लगाएँगे, tan x minus y का। आप मुझे बताइए कि यहाँ पर क्या आना चाहिए, तो tan pi by four minus tan pi by six upon one plus tan pi by four multiplied by tan pi by six, यही आएगा। बहुत अच्छे। अब आपको क्या करना है, आपको बस यहाँ पर इनका जो मान है वो रख देना है। तो यहाँ पर tan पाई बाई फोर क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा one minus tan pi by six क्या आ जाएगा, one by root three upon one plus one multiplied by one by root three, ये आ जाएगा। इसे जब थोड़ा सॉल्व करेंगे तो root three minus one upon root three plus one, और ये बिल्कुल पिछले ही प्रश्न की तरह है, तो आप इसे खुद से रैशनलाइज कीजिए। मैंने आपको जस्ट ये दिखाया कि जैसे आपको डिग्री माप में दिया गया था वैसे ही आपको रेडियन माप में भी दिया जा सकता है। तो इस तरीके से आपको इसे सॉल्व करना होगा। क्या इतनी बात क्लियर है? चलिए अब आते हैं अगले प्रश्न पर। तो यहाँ पर आपको सिद्ध करना है कि जो बायां पक्ष है यानी कि tan three x tan two x tan x बराबर है tan three x minus tan two x minus tan x के। तो किस तरीके से करेंगे इसे? देखिए, आप जानते हैं कि 3x को हम क्या कह सकते हैं, 2x plus x कह सकते हैं। अब यदि हम इसे कहें tan 3x, ठीक है, तो tan 3x को क्या कहा जा सकता है, tan क्या कहा जा सकता है, 2x plus x। अब आप इतना तो समझ ही गए हैं कि यहाँ पर हम कौन सा सूत्र लगाएँगे, tan x plus y का। तो ये क्या आ जाएगा, tan 2x plus tan x upon one minus tan two x multiplied by tan x। क्या इतनी बात समझ में आई? अब देखिए, आपको देखना होगा कि आपको यहाँ पर सिद्ध क्या करना है। आपको यहाँ पर मिला न्यूमरेटर में tan two x plus tan x, ठीक है, तो यहाँ पर 2x अकेला था tan 2x आपको मिल गया, tan x अकेला था आपको मिल गया। अब आप क्या करेंगे, यहाँ पर बाईं ओर क्या है, tan 3x है, ठीक है। अब आपने यहाँ पर देखा कि tan 3x tan 2x और tan x के साथ मल्टीप्लाई हुआ है। फिर आप देखेंगे कि यहाँ पर जो ये है, दो तो हमें मल्टीप्लाई में मिल गए। यदि हम इसे इस तरफ लाएँ और क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो हमें क्या मिल जाएगा, तो देखिए यहाँ पर आएगा tan three x, ठीक है, और ये पूरा का पूरा आप लिख दीजिए। क्या इतनी बात क्लियर है? अब इसे आप अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए तो क्या मिलेगा आपको, ये आ जाएगा tan थ्री एक्स माइनस, ये मल्टीप्लाई होगा इस पूरे के साथ और यहाँ पर आएगा ये आ जाएगा, ठीक है। अब ध्यान से देखिए तो यहाँ पर जो बाएं पक्ष है उसमें सिर्फ और सिर्फ इतना है और हमें ये जो है इसके साथ ये भी मिल गया है, पर हमें तो ये अकेला चाहिए। प्लस यहाँ पर पॉजिटिव का साइन है और यहाँ पर नेगेटिव का साइन है, तो हम क्या करेंगे, इस पूरे पद को आप इस तरफ लेकर जाइए, यानी कि दाईं तरफ, तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, और जो ये है यानी कि जो ये है, देखिए ध्यान से, tan two x plus x, और हमें यहाँ पर क्या चाहिए, माइनस में चाहिए, तो इन दोनों को हम बाईं ओर ले आएंगे। क्या ये क्लियर है? तो हमें क्या मिल जाएगा, तो यहाँ पर हमने ये देखिए ये सिद्ध कर दिया है और यही तो हमें सिद्ध करना था, ठीक है। तो जैसे दिखने में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा था, परंतु देखिए कितने आसानी से हमने कर दिया। इसी तरीके से आपको यदि फॉर्मूले याद होंगे तो आप ऐसे प्रश्नों को काफी आसानी से कर लेंगे। समझ में आ रहा है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पर हमें सिद्ध करना है कि बायां पक्ष जो है वो दाएं पक्ष के बराबर है। तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप बायां पक्ष जो है उसे कंसिडर कीजिए, यानी कि मानिए, तो आप यहाँ पर लिखेंगे। क्या इतनी बात क्लियर है? अब यहाँ से आप सोचिए खुद से कि इसे किस तरीके से सॉल्व किया जाए। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर क्या लगेगा, tan x plus y का सूत्र लगेगा, तो ये हो जाएगा tan pi by four plus tan x upon one minus tan pi by four multiplied by tan x, ठीक है। तो न्यूमरेटर को आपने इस तरीके से लिख दिया, अपॉन जो यहाँ पर डिनोमिनेटर है इसे किस तरीके से लिखेंगे, तो यहाँ पर tan x minus y या फिर आप कहिए tan a minus b का सूत्र लगेगा, तो ये हो जाएगा tan pi by four minus tan x upon one plus tan pi by four multiplied by tan x। क्या इतनी बात समझ में आई? अब यहाँ पर इनकी जो वैल्यूज हैं हम वो यहाँ पर रखेंगे, तो देखिए यहाँ पर हमें क्या मिलेगा, tan pi by four कितना होता है वन प्लस tan x को आप लिख देंगे tan x upon one minus tan pi by four हो गया one multiplied by tan x, तो वन माइनस tan x यहाँ पर आ जाएगा वन माइनस tan x। क्या इतनी बात क्लियर है? Upon tan pi by four minus tan x, यानी कि यहाँ पर क्या आना चाहिए वन माइनस tan x।
क्या ये क्लियर है? और अपॉन में क्या आएगा? One plus tan pi by four tan x, और tan pi by four होता है वन, तो ये हो जाएगा वन प्लस टेन एक्स। समझ में आया? अब ध्यान से देखिएगा, यहाँ से हम क्या करेंगे, इसे इस तरफ लेकर जाएंगे और इसे इधर लेकर जाएंगे, और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर वन प्लस टेन एक्स है और यहाँ पर भी वन प्लस टेन एक्स है। इसी तरीके से one minus tan x, one minus tan x. क्या इतना क्लियर है? तो देखिए क्या हम इसे इस तरीके से नहीं लिख सकते? ये हो जाएगा वन प्लस टेन एक्स, ठीक है, upon one minus tan x और होल का स्क्वायर। और यही तो था आर एच एस जो हमने प्रूव कर दिया है।